हेलो फ्रेंड्स, रक्षाबंधन का त्यौहार आ रहा है और इस रक्षाबंधन पे कुछ स्पेशल बनाना तो बनता है, वो भी घर का, क्योंकि मार्केट में तो इतनी मिलावट मिलती है कि घर का खाने का ही मन करता है। तो चलिए आज बनाते हैं बेसन के लड्डू, जो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होने वाले हैं और बहुत ही ज़्यादा दरदरे बनने वाले हैं। तो चलिए इसे फटाफट से बना लेते हैं। तो सबसे पहले ले लेना है बेसन। तो यहाँ मैंने तीन कप बेसन ले लिया है। अब इसका अच्छे से हमें एक डो लगा लेना है। सबसे पहले तो इसमें हमें कुछ भी मिक्स नहीं करना है, सिंपल पानी से इसका एक अच्छा सा डो लगा लेना है। अब हमने अच्छा सा डो लगा लिया है। अब क्या करना है, इसकी छोटी छोटी सी हमें पूरियां टाइप की बना लेनी है, वो भी हाथों से ही बना लेंगे। कोई ज़रूरत नहीं है कि हम इसे बेल कर ही बनाएं, हाथों से भी हम इसकी छोटी छोटी पूरियां बना सकते हैं। बॉल बनाने के बाद अच्छे से इसे फ्लैट कर लेंगे और थोड़ा सा हाथों से फैला लेंगे। ऐसी ही हम और भी पूरियां बना लेंगे। ऐसी हमने बहुत सारी पूरियां अब बना ली हैं। अब इसे फ्राई कर लेंगे। इसके लिए हम ले लेंगे एक कढ़ाई और इसमें डाल देंगे हम घी। जैसे ही हमारा घी गर्म हो जाता है, हम एक एक करके पूरियां डालते जाएंगे और इन्हें अच्छे से तल लेंगे। अच्छे से इसे दोनों साइड से तल लेंगे ताकि ये पूरियां अच्छे से सिक जाएं। देखिए पूरियां अच्छे से सिक चुकी हैं, तो अब इसे निकाल लेंगे और और भी पूरियों को हम तल लेंगे।
इन्हें प्लेट में निकाल लेंगे और ठंडा होने देंगे। अब ये पूरियां हमने अच्छे से तल ली हैं, तो इन्हें ठंडा होने के लिए तोड़ लेंगे ताकि ये जल्दी से ठंडी हो जाएं और जब हम इन्हें ग्राइंड करें तो अच्छे से ग्राइंड हो जाए। तो सारी पूरियों को अच्छे से तोड़ लेंगे ताकि ये फटाफट से अच्छे से ठंडी हो जाएं। अब एक जार ले लेंगे और जार में इसे ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब इसे अच्छे से दरदरा ग्राइंड कर लेंगे। देखिए अच्छे से ये ग्राइंड हो चुका है और ये दरदरा है। अब इसे पलट लेंगे और और भी पूरियों को अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। हमने सारी पूरियों को अच्छे से ग्राइंड कर लिया है और इसमें अच्छे से फैला दिया है। अब एक बर्तन ले लेंगे, इसमें लगभग दो कप हम डाल देंगे चीनी और एक कप पानी डाल देंगे। अब हम तैयार कर रहे हैं चाशनी, तो गैस की फ्लेम ऑन कर लेंगे और एक अच्छी सी चाशनी बना लेंगे। हमें चाशनी को तब तक पकाना है जब तक इसकी एक ड्रॉप जैसे ही हम एक प्लेट में डालें तो उसकी बूंद ना बन जाए। चाशनी को चेक करने का एक बेस्ट तरीका ये भी है कि आप एक प्लेट में थोड़ा सा पानी लें, उसमें कुछ ड्रॉप हम डाल दें चाशनी की। अगर चाशनी नहीं घुलती है और हाथों की हेल्प से अगर इसे निकालें तो ऐसे निकल भी जाए तो समझ लेना कि आपकी चाशनी बनाने के लिए बिल्कुल रेडी है। तो अब गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे और गर्म-गर्म चाशनी को ही हम मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हमें चाशनी को अच्छे से मिक्स कर लेना है। चम्मच की हेल्प से सारी चाशनी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ी देर में ये खुद ही ड्राई होते चली जाएंगी और इसमें ना लम्स भी पड़ते जाएंगे, तो हमें इसे लम्स को तोड़ते हुए जाना है ताकि इसमें लम्स बिल्कुल ना पड़े। देखिए इसने चाशनी को अच्छे से सोक कर लिया है। अब हम इसके laddu बिल्कुल बना सकते हैं। तो हाथों की हेल्प से हम इसके फिर laddu बना लेंगे। कुछ इस तरीके से हमें और भी लड्डुओं को बना लेना है। ऐसे ही हम और भी laddu बना लेंगे।
देखिए सारे laddu अब बन चुके हैं, तो इनके ऊपर से गार्निशिंग करेंगे हम पिस्ते के साथ। आप चाहे तो कोई भी ड्राई फ्रूट। था ना बहुत ही आसान इन लड्डुओं को बनाना, सिर्फ दो चीज़ों से ही हमने इन लड्डुओं को बना करके तैयार कर लिया है। तो आप भी इसे अपने घर पे ज़रूर बनाएं और ये recipe आपको पसंद आई हो तो video को कर दीजिएगा लाइक, चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब और बेल आइकन ज़रूर हिट करें और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि ये recipe आपको कैसी लगी। Thank.